बिस्मिल्लाइरमानियरहीम यह problem differential calculus के expansion of functions chapter से है expand to 2xq plus 7x square plus x minus 1 in power of x minus 2 तो इसका solution हम लोग करेंगे च्परमेक्स को expand करना है तो इसलिए समझ जाएंगी ये हमारे Taylor theorem से इसका expansion कर सकते हैं इसका expansion possible है तो सबसे पहले तो हम इस function का expansion करना होता है इसको माल लेते हैं इसे fx के एककुल माल लेते है let fx is equal to 2x2 plus 7 x square plus x minus 1 अब हमें इसके derivative की भी जरूवत होती है उसको भी find करनें लेकि उससे पहले हम ये बताते हैं कि Taylor theorem क्या होती है जो हम x equal to a के about किसी function को expand करते हैं तो y Taylor theorem यानि हम किस तरीके से क्यों यहाँ पर derivative निकालेंगे इसके reason को point out करने के लिए इससे हम पहले ही बता देते हैं y Taylor theorem Taylor theorem से हम ये जानते हैं किसी function fx का expansion इस तरीके से कर सकते हैं कि अगर x equal to a के about हम को expand करना है इसमें x equal to 2 के about यहाँ पर expand करना है यहाँ यह x equal to a के about expand करना हो तो fa plus x minus a f dash a upon कर सकते हैं यहाँ पर factorial 1 लेख सकते हैं plus x minus a whole of square upon factorial 2 f double dash a यहनी second derivative of f at x equal to a plus इस तरीके से और भी आगे पाबर x minus a की बाबर 2 से 3 हो जाएगी factorial में 2 के बाद 3 आजाएगा और 3 derivative अगला तर्म इस देगे और आगे भी इतने भी तर्म इतने भी बार इसको differentiate किया जा सकते हैं तो 3 पाबर है तो 3 derivative भी आएगा और 4 derivative और उसके higher derivative 0 हो जाएगे इसलिए हम सिर्फ 3 derivative तक ही निकाल लाँगा यहनी 4 term आएगे तो यहाँ पर a की जो value है वो देख रहे हैं यहाँ से 2 के को लेए a is equal to 2 है तो हमारा यह function fx है इस तरीके सो जाएगा fx is equal to f2 per value plus x minus 2 upon factorial 1 f dash 2 plus x minus 2 whole up square upon factorial 2 f double dash at 2 plus 3 में 3rd derivative तक ही find कर सकते हैं क्योंकि maximum 2 इसकी 3 है function की इसलिए इसमें 3rd term हो रहेगा x minus 2 over 3 upon factorial 3 f double dash at 2 plus formula की according तो हम लिख देंगे and so on लेकिन बार में यहाँ पर जब value put करेंगे तो बाकि higher order derivative की value 0 हो जाएगी सिर्विए यहीं तक term बचेंगे तो सबसे पहले हम f2 की value find कर लेते हैं तो यह function हम को यहाँ पर दे रखा इसमें जहां पर भी x न ज़राया बहां पर हमने 2 put कर दिया तो जहां पर भी x है वहाँ पर 2 रखेंगे यानि 2 का q plus 7 into 2 square plus 2 minus 1 इसको solve कर लेते हैं यह 2 का q 8 8 to 16 हो जाएगा plus 2 का इसका 4 4 7 जाए 28 plus 2 minus 1 तो यह value 30 and 30 and 30 and 30 में 68 करें 46 46 में इसकी 1 minus करेंगे 45 value हो जाएगी f2 की value जो हम यहाँ पर put करेंगे आगे तो ऐसी सभी value में find करना है तो इसकी value को find करने के लिए हमें पहले तो function fx दे रखा है यहाँ पर इसको x के respect में एक बार differentiation कर लेते हैं तो इसमें 2x q का differentiation करना है तो 2 constant है से बाह लिए और x q का differentiation हो जाएगा 3x square plus 7 constant है बाह लिए और x square का differentiation यहाँ पर हो जाएगा 2x हो जाएगा इसी देगे से यहाँ पर x का differentiation 1 और constraint का differentiation 0 हो जाएगा इससे लिखा जा सकता है 6 x square plus 14 x plus 1 यह f2 x की value यहाँ पर आ चुकी है और इससी पाइंट पर इस x equal to 2 पाइंट पर इस first derivative की value की जरुवत है, तो यहां पर रख देंगे, जहां पर भी x मिलेगा, वहां पर 2 रख देंगे, 2 का इस पर प्लस 14 into 2, प्लस का 1, तो 2 का इसकर 4, 4 सिक्ष जा, 24 प्लस यह 28 हो जाएगा, प्लस 1 और इसको जब हम लोग solve करे तो यह बलू हो जाएगी, 2 और 1, 3 हो जाएगा, 1 कारी और 2 to 4, 5 हो जाएगा यह, फ्लस 2 की बलू 53 हो जाएगी ऑन अद इस numbers, now we have to find second derivative of f , f , so we differentiate this expression again with respect to x, we get f double dash x, means second derivative of f with respect to x, 6 constant बाह लेने और x square का differentiation 2x हो जाएगा, plus 14 बाहर, और x का differentiation 1, 1 जो की constant x का differentiation 0 हो जाएगा, इसका इंटो करेंगी तो यह हो जाएगा, 12 x plus 14 हो जाएगा, तो f double second derivative की value इतनी हो जाएगा, अब हमें जो की second derivative की value x equal to 2 पर जाएगा, तो जहाँ पर भी x नजड़ाएगा, महाँ पर x की value 2 रखके, इसको value को निकाल लेंगे, इंटो करेंगे 24 plus का, plus का हो जाएगा 14, और add करेंगे, 4, 4, 8, or 2, or 1, 3 हो जाएगा, 38 आगया, अब तर्ड derivative की जब रूवत है, तो third derivative की value फाइंड करने के लिए इसको एक बारवा differentiate करेंगे, तो 12 constant x का बन हो जाएगा, और constant का differentiation 0 हो जाएगा, यहीं only 12 हो जाएगा, और इसके किसी भी पाइंट पर third derivative की value हो निकालेंगे, जोग यह constant है तो 2 पर भी value 12 ही रहेगी, और इसके जो fourth derivative अगर निकालें, तो fourth derivative जो भी constant है, इसका differentiation, third derivative का differentiation निकालेंगे, जीरो हो जाएगा, ऐसे fifth derivative निकालेंगे, तो zero का differentiation जो हो जीरो हो जाएगा, सारे derivative इससे 0 के बरावर हो जाएगे, और उन पर जो x equal to, यहीं only four derivative की value 2 पर निकालेंगे, तो equation number 1 से, देख सकते हैं हमारे function fx है, उसका expansion Taylor theorem से equation number 1 में put करते हैं, f2 की value find की थी, वस value को यहाँ पर देखें, f2 की value 45 थी, plus इसके बाद है हमारा, यह x-2 है और अपान factor 1, factor 1 की value 1 के ही equal आती है, तो इसलिए only हमें यहाँ पर x-1 बन लिख देंगे, x-1, x-2 लिखेंगे, आपान factor 1 की value 1 है, और f-2 की value, f-2 की value हम लोग ने find की थी 53, तो 53 यहाँ पर रख देंगे, प्लस x-2 का होला बिस्क्यार, अपान factor 2 है, जिसकी value 1 into 2 होती है, और इसमें second derivative की value हम लोग ने यहाँ पर point की थी, f2 पर यह value आई 38, vacation number, बन वे यह value, इसकी value बूट कर रहे है, जो कि 38 आई है, इस value को 38 को लिख देते हैं, प्लस अगला term, last term, यहाँ पर x-2 की पावर 3, अपान factor 3 की value होती है, 1 into 2 into 3 होती है, और इस third derivative की value, यहाँ एफर टेफल डेस 2 की value, जो कि यहाँ पर मुने find की है, 12 के कोल है, तो इस 12 को यहाँ पर रख देंगे, इस equation number 1 में यह value सारी put करें, कुछ cancel भी जाएंगे, 3 से हम 12 cancel कर देंगे, 4 times, और 4 भी 2 से cancel होके 2 आजाएगा, जो हम लिखेंगे बाद में, 2 से यह cancel होती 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 है, देख दें, और x-2 का whole of q, इस तरी के यह question complete हो गया है, जो हमारा function दे रखा था, 2 x q plus 7, 7 x square plus x minus 1, इसका expansion x minus 2 की फार में हो गया है, यह power 3, 2, 1 और यहाँ पर 0 in a constant term, thank you very much indeed for listening me, वाकृत दावाना, अलहम्दलिल्लाही रभी लालमेन.